Guys welcome to exams with MS YouTube channel. और आज की इस वीडियो में हम लोग कक्षा 10 विज्ञान विषय का modelpaper देखने वाले हैं। यूपी बोर्ड परीक्षा 2022 में आपके बहुत ज़्यादा काम आने वाला है ये modelpaper। इस वीडियो को शुरुआत से लेकर एंड तक ज़रूर देखना, क्योंकि इसमें सभी जो क्वेश्चंस दिखाए गए हैं काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं आपकी बोर्ड परीक्षा के लिए। तो हम जानते हैं दोस्तों कि 70 नंबर का आपका पेपर होना है, 30 नंबर का प्रोजेक्ट और इंटरनल असेसमेंट होता है, तो टोटल 100 मार्क्स का आपका विज्ञान विषय होगा। तो 70 नंबर का जो पेपर आता है उसके लिए आपको, अ, 3 घंटे 15 मिनट मिलेंगे क्लास टेंथ में, ठीक है। ट्वेल्थ में भी यही होती है टाइमिंग। तो यहाँ पर 3 सेक्शन आते हैं। सबसे पहला सेक्शन फिजिक्स का होता है जो कि 25 मार्क्स में होता है। फिर केमिस्ट्री का होता है जो कि 20 मार्क्स का होता है। 20 नंबर में केमिस्ट्री रसायन विज्ञान पूछी जाती है और 25 नंबर में फिर हमारी जीव विज्ञान पूछी जाती है। तो चलिए शुरुआत करते हैं सेक्शन ए का। बहुत ही अच्छे क्वेश्चन है। सबसे पहला क्वेश्चन यहाँ पर आपसे बहुविकल्पीय पूछा गया है कि समतल दर्पण की फोकस दूरी कितनी होती है। तो दोस्तों हम जानते हैं समतल दर्पण की फोकस दूरी अनंत होती है। ऑप्शन नंबर 2 करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा पास कि <clears throat> हमारे पास कि प्रकाश का प्रकीर्णन सबसे कम किस रंग के लिए होता है। यहाँ पर क्वेश्चन का अर्थ ये है। तो प्रकाश का प्रकीर्णन सबसे कम लाल रंग के लिए होता है। यही रीज़न होता है कि जो भी हमारे ट्रैफिक सिग्नल होते हैं वो लाल कलर के बनाए जाते हैं, ठीक। और सबसे कम होता है नीले रंग के लिए। तो सबसे सॉरी सबसे ज़्यादा होता है प्रकीर्णन नीले रंग के लिए और सबसे कम प्रकीर्णन होता है, सबसे कम जो प्रकाश फैलता है वो होता है लाल रंग का। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास कि एक प्रोटॉन पर विद्युत आवेश की कितनी मात्रा होती है। तो एक इलेक्ट्रॉन पर जो आवेश की मात्रा होती है वो भी one point six into ten to power minus nineteen होती है, लेकिन ये निगेटिव में होती है और प्रोटॉन में जो होती है वो पॉजिटिव में होती है। यहाँ पर दोनों ऑप्शन एक जैसे दिखाए गए हैं, तो इनमें से कोई भी एक ऑप्शन आप लगा सकते हैं, करेक्ट है। यहाँ पर थोड़ी सी मिस्टेक हुई है। जो प्रोटॉन पर आवेश होता है, बस ये ध्यान रखना आप, जो प्रोटॉन पर आवेश होता है वो पॉजिटिव में होता है और जो इलेक्ट्रॉन पर होता है वो निगेटिव में होता है। अगला क्वेश्चन है कि कौन सा चुंबकीय क्षेत्र का मात्रक नहीं है। दोस्तों ये क्वेश्चन मैं आपके लिए छोड़ूँगा कि कम से कम आप भी इसे कमेंट बॉक्स में बताओ, इसको सॉल्व करना, इसको देख लेना और आप इसको कमेंट बॉक्स में बताओ। चार ऑप्शन दिए हैं, वेबर पर मीटर स्क्वायर, टेस्ला, गॉस या न्यूटन पर एम्पियर मी-, अ, न्यूटन प्रति एम्पियर स्क्वायर। तो कौन सा मात्रक नहीं है चुंबकीय क्षेत्र का, ये आपको बताना है कमेंट में। दोस्तों अब फिजिक्स सेक्शन के दो दो नंबर वाले प्रश्न स्टार्ट होते हैं यहाँ से। तो सबसे पहला प्रश्न है हमारे पास कि एक गोलीय दर्पण की वक्रता त्रिज्या 20 सेंटीमीटर है, इसकी फोकस दूरी क्या होगी। बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है, R is equal to two F से हम सॉल्व कर सकते हैं, आप लगा लेना। नेत्र की समंजन क्षमता से क्या अभिप्राय है, नेत्र की समंजन क्षमता से क्या अभिप्राय है, ये आपको लिखना है। बहुत ही सिंपल है, हर साल आता है, याद कर लेना।
नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, विद्युत धारा की मात्रा की परिभाषा लिखो, मतलब एम्पियर की आपको परिभाषा देनी है। ये भी दो नंबर में प्रश्न आएगा। I is equal to I is equal to Q upon T होता है, तो हम इसकी परिभाषा लिख सकते हैं इस तरह से कि अगर किसी चालक में एक सेकंड में एक कूलाम आवेश प्रवाहित होता है तो उसमें बहने वाली धारा एक एम्पियर होगी। इस तरह से हम इसको लिख सकते हैं सूत्र के हिसाब से। अगला क्वेश्चन है हमारे पास कि उत्तल दर्पण उत्तल दर्पण में प्रतिबिंब किस प्रकार का बनता है, किरण आरेख द्वारा समझाइए या दर्शाइए। चार नंबर का प्रश्न है, आपको किरण आरेख बनाना है, उत्तल दर्पण में प्रतिबिंब कैसा बनता है। अथवा में आपको एक प्रश्न मिल जाता है यहाँ पर, नेक्स्ट क्वेश्चन मिल जाता है हमें अथवा में। अगर आप ये क्वेश्चन नहीं करना चाहते तो फिर आप कर सकते हैं कि दूरदृष्टि दोष से क्या तात्पर्य है, इसका निवारण किस प्रकार किया जा सकता है। तो दोस्तों हम जानते हैं कि दो तरह के दोष होते हैं मुख्यतः, दूरदृष्टि दोष और निकट दृष्टि दोष, और एक और दोष होता है जिसको जरा दृष्टि दोष कहते हैं। तो जो दूरदृष्टि दोष होता है उसमें क्या होता है कि दूर का तो हमें स्पष्ट दिखाई देता है लेकिन हम पास का नहीं देख सकते। इसी तरह से निकट दृष्टि दोष में हम निकट का देख सक देख पाते हैं, निकट की वस्तुएँ देख पाते हैं, दूर की वस्तुएँ नहीं देख पाते, जस्ट उल्टा होता है। निवारण के लिए कौन सा लेंस प्रयुक्त किया जाता है, इसके लिए आपको ट्रिक याद रखनी है ड्यूना। मतलब कि दूरदृष्टि दोष के लिए हम दूरदृष्टि डी फॉर दूरदृष्टि दोष के लिए हम उत्तल लेंस का यूज़ करते हैं और एन निकट दृष्टि दोष के लिए हम अवतल लेंस का प्रयोग करते हैं इन, इन दोषों के निवारण के लिए। चार नंबर का प्रश्न है। अगला प्रश्न है चार नंबर में कि किसी चालक तार में धारा प्रवाहित करने पर उसमें उत्पन्न ऊष्मा किन किन कारकों पर निर्भर करती है, स्पष्ट कीजिए। अथवा करके एक क्वेश्चन आपको दिया जा रहा है कि किसी चुंबकीय क्षेत्र में किसी चुंबकीय क्षेत्र में स्थित विद्युत धारावाही चालक पर आरोपित बल कब अधिकतम होता है। ये भी आप चुंबक वाले चैप्टर में इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लेना, यहाँ से न्यूमेरिकल भी आता है और काफ़ी अच्छा प्रश्न है, ये बार बार प्रश्न आते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा सात नंबर में पूछा गया है कि उत्तल उत्तल दर्पण के लिए जो सूत्र होता है one upon F is equal to one upon U plus one upon V. F क्या है, फोकस दूरी है, यू क्या है, वस्तु की दूरी है, और वी क्या है, प्रतिबिंब की दूरी है। इसका आपको डेरिवेशन करना है, इस सूत्र का निगमन करना है आपको, जहां संकेतों के सामान्य अर्थ है। एफ है फोकस दूरी, यू है वस्तु की दूरी और वी है प्रतिबिंब की दूरी। अगर आप ये डेरिवेशन नहीं करना चाहते तो आपको ये न्यूमेरिकल दिया गया है कि 220 वोल्ट व 10 एम्पियर धारा वाले विद्युत मोटर द्वारा आधे घंटे में 40 मीटर की ऊंचाई पर स्थित एक पानी की टंकी में कितना पानी चढ़ाया जा सकता है। मोटर की कार्यदक्षता 80% है, पृथ्वी का गुरुत्वीय त्वरण दस मीटर प्रति सेकेंड स्क्वायर है। कोई एक आप कर सकते हैं। अब सेक्शन बी स्टार्ट हो जाता है, जो कि हमारा रसायन विज्ञान है। चलिए अब देखते हैं हम रसायन विज्ञान में किस तरह के प्रश्न पूछे जा पूछे जाएंगे या किस तरह के प्रश्न आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। तो 20 नंबर में हमारी केमिस्ट्री पूछी जाती है। चलिए स्टार्ट करते हैं केमिस्ट्री वाले सेक्शन को। तो यहाँ पर रसायन विज्ञान सेक्शन बी खंड बा में आपको मिलेगा। सबसे पहला दिया हुआ है F E two O three plus two A L, बने हैं products A L two O three alumina plus two F E. इस अभिक्रिया, ये अभिक्रिया जो दी है किस प्रकार की है? तो ये दोस्तों अभिक्रिया होगी विस्थापन अभिक्रिया। ऑप्शन नंबर फोर इसका करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है, यदि कोई विलयन लाल लिटमस को नीला कर देता है तो इसका पीएच संभवतः क्या होगा? दोस्तों लाल लिटमस को नीला कौन करते हैं? अम्ल करते हैं, ठीक है, सॉरी लाल लिटमस को जो नीला करते हैं वो क्षार करते हैं। तो क्षारीय, जो क्षारीय विलयन होते हैं उनका पीएच मान सात से ज़्यादा होता है, जो अम्लीय विलयन होते हैं उनका पीएच मान सात से कम होता है, और जो उदासीन विलयन होते हैं उनका पीएच मान सात होता है। तो अगर कोई विलयन लाल लिटमस को नीला कर रहा है तो इसका अर्थ है कि वो क्षारीय है, और क्षारीय विलयनों का पीएच मान सात से अधिक होता है। तो सात से अधिक यहाँ पर वैल्यू दी गई है दस, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर फोर करेक्ट हो जाएगा। इसका जो पीएच मान हो सकता है संभवतः वो दस होगा। अगला हमारे पास क्वेश्चन की plaster of Paris, plaster of Paris में कितने अणु क्रिस्टलन जल के होते हैं? तो प्लास्टर ऑफ पेरिस का फॉर्मूला होता है C A S O four into half H two O. ये होता है हमारा P O P plaster of Paris का सूत्र। तो यहाँ पर क्या होगा कि यहाँ पर क्रिस्टलीय जल के जो प्लास्टर ऑफ पेरिस में मॉलिक्यूल होते हैं वो होते हैं हाफ, मतलब एक अणु में आधा अणु जल का क्रिस्टलीय जल के रूप में जुड़ा होता है। अगला क्वेश्चन है हमारे पास, अब दो नंबर के प्रश्न आ, आ चुके हैं कि एसिटिक अम्ल से एसिटिक एनहाइड्राइड कैसे प्राप्त करेंगे। एसिटिक अम्ल से एसिटिक एनहाइड्राइड प्राप्त करने का रासायनिक समीकरण आपको यहाँ पर देना पड़ेगा। अगला क्वेश्चन है हमारे पास कि आवर्त सारिणी में इनके स्थान के आधार पर इनमें से किस तत्व में सबसे अधिक धात्विक अभिलक्षण की विशेषता है। तो ये आवर्त सारणी वाले चैप्टर से दिया गया हुआ है। यहाँ पर जो तत्व है आपको बताना है कि सबसे अधिक धात्विक लक्षण किसमें है और क्यों है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास कि सोडियम ग्यारह, सोडियम ग्यारह और मैग्नीशियम ग्यारह में किस तत्व का आयनन विभव का मान अधिक होगा। यहाँ पर मैग्नीशियम बारह होगा, यहाँ पर ग्यारह नहीं होगा। तो यहाँ पर आपसे आयनन विभव के बारे में पूछा जा रहा है। ठीक है दोस्तों, तो ये क्वेश्चन हमारे दो दो नंबर के थे केमिस्ट्री सेक्शन में। क्वेश्चन नंबर सात स्टार्ट होता है, यहाँ पर भी दो दो नंबर के दो प्रश्न पूछे गए हैं। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि पीएच पैमाना क्या नापता है। तो हम जानते हैं कि पीएच पैमाना किसी भी विलयन की अम्लीयता क्षारीयता को नापता है। उदासीन अम्लीय तथा क्षारीय विलयनों के पीएच मान का परास बताइए। तो मैं आपको बता चुका हूं कि जो अम्लीय विलयन होते हैं उनका पीएच मान सात से कम होता है हमेशा, और जो क्षारीय विलयन होते हैं उनका पीएच मान सात से ज़्यादा होता है, और जो उदासीन विलयन होते हैं उनका पीएच मान सात होता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है कि निस्तापन क्रिया को उदाहरण देते हुए समझाइए। तो निस्तापन क्या होता है उसकी परिभाषा आपको लिखनी है और एक उदाहरण दे देना है रासायनिक समीकरण सहित, तो आपको दो नंबर आसानी से मिल जाएंगे। दोस्तों अगला प्रश्न है हमारे पास कि अम्ल, क्षार तथा लवण की परिभाषा एक एक उदाहरण द्वारा समझाइए। तो दोस्तों अम्ल वो होते हैं जो जलीय, आर्हेनियस की अवधारणा के अनुसार अगर हम समझें तो अम्ल वो होते हैं जो जलीय विलयन में H पॉजिटिव आयन देते हैं, उनको अम्ल हम कहते हैं। दोस्तों जो क्षार होते हैं वो जलीय विलयन में OH निगेटिव आयन देते हैं और जो लवण होते हैं वो जलीय विलयन में H पॉजिटिव और OH निगेटिव को छोड़कर कोई भी धनात्मक और ऋणात्मक आयन देते हैं। जैसे कि NaCl यहाँ पर एक लवण होगा, क्योंकि ये जल में जब हम इसको घोलेंगे तो ये Na पॉजिटिव और Cl नेगेटिव आयन देता है। अगला प्रश्न आपको अथवा में मिल जाता है कि अगर आप ये अम्ल क्षार वाला क्वेश्चन नहीं करना चाहते तो आप कर सकते हैं। एसिटिक अम्ल की निम्नलिखित अभिकर्मकों के साथ अभिक्रिया दीजिए। ये अभिकर्मक हैं फास्फोरस पेंटाक्लोराइड, NaOH, N3H और Cl2। इनके साथ आप एसिटिक अम्ल की अभिक्रिया लिख सकते हैं। तो दोस्तों अब स्टार्ट होता है हमारा बायोलॉजी का सेक्शन, जीव विज्ञान का जो सेक्शन है। 25 नंबर के प्रश्न इससे पूछे जाएंगे। तो सबसे पहला बहुविकल्पीय प्रश्न जीव विज्ञान में पूछा गया है। सबसे पहला क्वेश्चन है हमारे पास कि मनुष्य में दूध के दांतों की संख्या कितनी होती है? तो ये होती है 20। और पूर्ण वयस्क मनुष्य में जो दांतों की संख्या होती है वो 32 होती है। लेकिन यहाँ पर जो प्रश्न पूछा गया है उसका जो सही उत्तर है वो पहला है, 20 दांत होते हैं दूध के मनुष्य में। अगला हमारे पास प्रश्न है एक नंबर में बहुविकल्पी कि मादा लिंग हार्मोन क्या कहलाते हैं? तो मादा लिंग हार्मोन एस्ट्रोजन कहलाते हैं, पुरुष लिंग हार्मोन एंड्रोजन कहलाते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास कि पुष्प के कितने भाग होते हैं? तो हम जानते हैं कि पुष्प में चार चक्र पाए जाते हैं, पुमंग, जायांग, दल और बाह्य दल। सबसे सबसे बाहर बाह्य दल होते हैं, फिर दल होते हैं, फिर जायांग होते हैं, सॉरी फिर पुमंग होते हैं, फिर जायांग होते हैं। तो चार चक्र होते हैं। सबसे पहले कैलिक्स, फिर कोरोला, एंड्रोशियम और गाइनीशियम, ये चार हमारे पास पार्ट होते हैं किसी भी पुष्प के। अगला प्रश्न है हमारे पास कि मनुष्य के शुक्राणु में कितने ऑटोसोम्स होते हैं? तो मनुष्य के शुक्राणु में, ह्यूमन स्पर्म में अगर हम देखेंगे तो 22 ऑटोसोम्स पाए जाते हैं, 22 यहाँ पर ऑटोसोम्स हमें मिलेंगे। अगला प्रश्न दो नंबर में आपको लिखना है कि आहार नाल, आहार नाल के जो हमारे डाइजेशन सिस्टम होता है उसके विभिन्न भागों के नाम लिखने हैं। मुख गुहा, ठीक है, ग्रसनी, ग्रासनली, यकृत जो भी हैं, इंटेस्टाइन, स्मॉल इंटेस्टाइन, छोटी आंत, बड़ी आंत, ड्यूडेनम, ये इन सभी भागों के आपको नाम लिखने हैं, दो नंबर मिल जाएंगे। फिर आपसे पूछा गया है अंतर्नासिका पट किसे कहते हैं, उसका क्या कार्य है। अंतर्नासिका पट को बताना है आपको, उसके बारे में लिखना है और उसका कार्य भी लिखना है।
अगला प्रश्न है हमारे पास कि पुमंग और जायांग में अंतर स्पष्ट कीजिए। पुमंग और जायांग में क्या अंतर होता है ये आपको स्पष्ट करना है। पुमंग और जायांग में अंतर, एंड्रोशियम और गाइनेशियम में आपको अंतर बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, मनुष्य के शरीर में पाई जाने वाली लार ग्रंथियों का संक्षिप्त विवरण दीजिए। जो लार ग्रंथियां पाई जाती हैं तीन प्रकार की, तीन जोड़ी लाल, लार ग्रंथियां पाई जाती हैं, सलाइवा ग्लैंड्स हमारे बक्कल कैविटी में, मुख गुहा में, उसके बारे में हमें आपको, आपको बताना पड़ेगा। चार नंबर का यहाँ पर प्रश्न आपसे पूछा गया। अथवा अगर आप ये प्रश्न नहीं करना चाहते तो आपको एक विकल्प मिला है कि लसिका परिवहन के कार्यों का उल्लेख कीजिए। लसिका परिवहन के क्या कार्य होते हैं। अब चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अगला प्रश्न है हमारे पास कि साइटोकाइनिन के मुख्य कार्य लिखिए कि साइटोकाइनिन जो कि एक प्लांट हार्मोन है, पादप हार्मोन है, उसके क्या कार्य होते हैं ये आपको लिखना है। साइटोकाइनिन के मुख्य कार्य लिखिए, ठीक है। ये प्रश्न आपसे चार नंबर में पूछा गया तो अच्छे से आपको लिखना पड़ेगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है कि अगर आप ये साइटोकाइनिन वाला क्वेश्चन नहीं जानते हैं या नहीं याद आपको तो आप लिख सकते हैं, अथवा में आपको एक विकल्प दिया गया है कि स्वपरागण के लिए आवश्यक अनुकूलन तथा इसके लाभ एवं हानियाँ लिखिए। स्वपरागण के लिए आवश्यक अनुकूलन तथा इसके लाभ एवं हानियाँ लिखिए। फिर सात नंबर का एक प्रश्न आपको करना है, दो प्रश्न मिलेंगे आपको सात नंबर के, बट करना आपको एक है। सबसे पहला प्रश्न आपसे पूछा गया कि लिंग गुणसूत्र से आप क्या समझते हैं, नर तथा मादा में लिंग गुणसूत्र का विन्यास लिखिए, ठीक है। तो हम जानते हैं कि फीमेल में जो गुणसूत्र का विन्यास होता है वो एक्स एक्स होता है और मेल्स में एक्स वाई होता है। इसके अलावा आपको लिंग गुणसूत्र होते क्या हैं, सेक्स क्रोमोसोम्स होते हैं क्या है, इसके बारे में भी लिखना होगा। अथवा में आपको एक विकल्प मिला हुआ है कि अगर आप ये क्वेश्चन आपको नहीं आता है, आप नहीं कर सकते एग्जाम में, तो आपको एक विकल्प दिया गया है कि मुख से लेकर आमाशय तक होने वाली पाचन क्रिया को प्रभावित करने वाले एंजाइम्स के कार्यों का उल्लेख कीजिए कि कौन से एंजाइम्स हैं जो हमारी आहार नाल में पाए जाते हैं और उनके क्या-क्या कार्य हैं और वो किस प्रकार से हमारी पूरी पाचन क्रिया को संपन्न करते हैं, डाइजेशन प्रोसेस को कंप्लीट करते हैं। सो गाइज ये था पूरा एग्ज़ाम पैटर्न के अकॉर्डिंग modelpaper. ये सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हो सकते हैं आपके लिए, बट यही आएंगे आपके पेपर में ऐसा नहीं कहा, कहा जा रहा है, चैनल ऐसा कोई दावा नहीं कर रहा है, बट ये क्वेश्चन आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट साबित हो सकते हैं। आपकी तैयारी अच्छी हो जाएगी इस अगर क्वेश्चन पेपर को आप सॉल्व कर लेते हैं अच्छे से। जो भी क्वेश्चंस थे मैंने आपको बताया, जो लिखने वाले क्वेश्चंस थे वो आप खुद कर सकते हैं। गाइज अगर आपको इसी प्रकार की important model papers, question papers चाहिए हो तो Exams with MS YouTube channel को सब्सक्राइब करके रखना। यहाँ पर model paper, question papers, tips, trick, tutorials यहाँ पर सभी कुछ आते रहते हैं, मोटिवेशनल वीडियोस सभी कुछ मिलेगा आपको। So guys thanks for watching and listening me and good luck for your future दोस्तों। Thank you and bye bye.